की पहली मावठ से राजधानी जयपुर भीगी है। अधिकतर हिस्सों में ओलावृष्टि भी देखने को मिली है। पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने से प्रदेश के अधिकतर जिलों में बारिश हुई है। मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। जयपुर और Bharatpur संभाग के अधिकतर जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है। वज्रपात, ओलावृष्टि के साथ ही हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश को लेकर अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है। तो वहीं तापमान को लेकर भी मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। आगामी दो से तीन दिन में प्रदेश का तापमान गिरने की संभावना जताई है। करीब दो से तीन डिग्री तापमान में गिरावट दर्ज होने का पूर्वानुमान मौसम विभाग ने जताया है। मौसम का मिजाज बदला है। प्रदेश के कई जिलों में अचानक बारिश देखने को मिली, जिसके बाद ठंडक बढ़ी है। आपको सीधे लिए चलते हैं हमारे संवाददाता लोकेश ओला के पास, जिनसे जानेंगे मौसम की अपडेट। लोकेश, क्या अपडेट है मौसम विभाग का, क्या पूर्वानुमान है? बारिश होने के बाद सर्दी गुलाबी हो गई है।
जी देखिए, कल प्रदेश में सर्दी के मौसम के पहले मावठ के बाद में तापमान में अचानक गिरावट आई है और सर्दी में तापमान में भी तकरीबन दो से तीन डिग्री अचानक जो गिरावट है वो देखी गई और सर्दी में अचानक बढ़ी है। जिस तरह से बात करें तो नवंबर का महीना चल रहा है और सर्दी के मौसम में पहली मावठ है जो आई है। दरअसल मावठ का जो प्रमुख कारण है वो देखा जाता है कि पश्चिमी विक्षोभ के चलते जो ऊपरी जो जो हवाओं में डिस्टर्बेंस बनता है और उसी के चलते यह जो हल्की जो बारिश है और ओलावृष्टि है वो होती है। जिस तरह से बात करें तो कल अचानक मौसम में परिवर्तन हुआ है, पश्चिमी हवाएं चली और जो पश्चिम से पूर्व की तरफ हवाएं चली और जो वायु जो वायुदाब में है अचानक परिवर्तन आया, उसी के चलते कल प्रदेश की राजधानी जयपुर सहित प्रदेश के कई जिलों में माउट हुई है। माउट के साथ साथ जिसमें बारिश के साथ साथ ओलावृष्टि भी देखी गई है। बूंदी, विजयनगर, अजमेर के विजयनगर और जयपुर सहित कई इलाकों में ओलावृष्टि हुई है। साथ साथ बात करें तो जिसमें पूर्वी Rajasthan की, तो पूर्वी Rajasthan के जयपुर, दौसा है, सीकर, Sawai Madhopur, धौलपुर, करौली सहित जो बूंदी, अजमेर, सीकर, झुंझुनू सहित जो तमाम जो जिले हैं इनमें बारिश हुई है और तापमान में अचानक गिरावट आई है। साथ साथ बात करें तो Rajasthan के पूर्वी जो राज्य हैं उनकी, तो उत्तर प्रदेश में भी इस मावठ का असर है वो देखा गया है, जहां पर भी जो ग्वालियर ग्वालियर और जो अन्य जो Rajasthan के टच के जो जिले हैं वहाँ पर जो बारिश है वो देखी गई। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में भी अच्छी खासी बारिश है वो हुई है। बात करें Rajasthan की तो Rajasthan में अचानक जो बारिश हुई है उसके चलते दो से तीन डिग्री तापमान में है वो गिरावट देखी गई है। जयपुर की बात करें तो जयपुर में जो अधिकतम तापमान 28 डिग्री के करीब है, वही जो न्यूनतम जो तापमान है वो 14 डिग्री के करीब है वो पहुँच चुका है। यानी कि सर्दी का मौसम है और सर्दी के मौसम में अब जो ठंडक है वो लगातार बढ़ती नजर आ रही है। दरअसल जो सर्दियों के दिनों में जो पश्चिमी विक्षोभ का जो असर है 20 से 25 दिन में ऐसा देखा जाता है, लेकिन पहली जो नवंबर का महीना है, नवंबर के महीने में पहली बार जो सर्दियों की जो मावट है वो देखी गई है और उसका असर है प्रदेश भर में देखा गया है और इसी के चलते तापमान में गिरावट नजर आई है। बात करें अजमेर साथ साथ जयपुर ग्रामीण की तो कई इलाकों में जो बारिश के चलते हल्का कोहरा है वो भी छाया रहा है। सुबह तकरीबन सात से आठ बजे तक जो कोहरा है वो दे, देखने को मिला है। जहां अजमेर की बात करें तो अजमेर में काफी अधिक घना कोहरा रहा है, जिसके चलते यात्रियों को और वाहनों को चलाने में भी काफी समस्याओं का सामना करना पड़ा। बात करें उसी के साथ साथ तो जयपुर के जो चोमू का जो एरिया है उसमें कोटपुतली दिल्ली रोड साथ साथ अजमेर रोड के और भी काफी घना कोहरा है वो देखने को मिला है। इसी के साथ साथ बूंदी और चित्तौड़गढ़ में भी काफी घना कोहरा है वो देखने को मिला। ऐसे में कहा जा सकता है कि जिस तरह से अचानक जो पहले माउट हुई है उससे तापमान में गिरावट आई है और सर्दी बढ़ी है। राजधानी जयपुर में भी इसका असर देखने को मिला है, अचानक सर्दी बढ़ी है। आज भी जो बताना चाहूंगा कि दर्शकों की राजधानी जयपुर से जयपुर के आसपास में जो बादल है वो छाए हुए हैं और मौसम विभाग का जो पूर्वानुमान था कि जो कल का जो पंद्रह नवंबर का, ये उसमें कहा गया था कि हल्की बारिश है वो हो सकती है, लेकिन बारिश के साथ ओलावृष्टि भी हुई है। हालांकि जो 20 नवंबर तक का जो समय दिया है मौसम विभाग ने कि आज हल्के बादल है वो छाए रहेंगे, कहीं कहीं जो बारिश है वो उसकी भी संभावना देखी जा रही है, लेकिन 20 नवंबर तक जो मौसम है वो बिल्कुल साफ होता हुआ नजर आएगा। लेकिन इस ओर जो लगातार जो ता, जो तापमान में गिरावट है उसकी भी बात मौसम विभाग ने कही है और वो देखा जा रहा है कि हल्की गुलाबी सर्दी जिसको कहा जा सकता है वो अब असर दिखाने लग गई है। राजधानी जयपुर सहित आसपास में सर्दी का जो जो दौर दौर है वो शुरू हो चुका है। तापमान में अचानक गिरावट के चलते सर्दी बढ़ी है। जी आशीष।
जी बिल्कुल। लोकेश, यहाँ पर जानना चाहेंगे किसानों के क्या हाल है, उनकी फसलों के क्या हाल है। अचानक बारिश हुई है, ओलावृष्टि हुई है, ऐसे में फसलों के लिए ये बारिश किस प्रकार से, क्या आफत बन के आई है या फिर राहत अमृत के रूप में है?
देखिए, बिल्कुल आशीष, कहा जा सकता है कि जो पहली मावठ हुई है वो अमृत के रूप में कही जा सकती है, क्योंकि इस समय रबी की फसलों की बुआई का समय है और अधिकांश जो खेत जो खरीफ की फसलें हैं वो काट कट चुकी है और अब रबी की बुआई है उसका समय आ चुका है। ऐसे में अधिक जो पानी की आवश्यकता इस समय होती है। साथ साथ बात करें तो कुछ ऐसी फसलें होती है जिनमें इस समय निराई गुड़ाई का समय शुरू हो जाता है, तो ऐसे में उन फसलों की निराई गुड़ाई का समय है और उस दौरान भी अधिक पानी की आवश्यकता होती है। तो ऐसे में जो माउट हुई है उसके चलते किसानों के चेहरे हैं वो खिले हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से बात करें तो सर्दी का जो रबी की जो फसल होती है उसमें अधिक जो बारिश और कम तापमान की जरूरत होती है। ऐसे में नवंबर का समय आ गया, जिस तरह से पंद्रह नवंबर यानी कल तक जो तापमान में अधिक अधिकतम तापमान तीस डिग्री के करीब था, वहीं न्यूनतम तापमान भी सोलह डिग्री के करीब था। ऐसे में तापमान की गिरावट है वो भी जरूरी थी और वो, वो भी देखी गई। साथ साथ अधिक पानी की आवश्यकता होती है इस दौरान रबी की फसलों, क्योंकि बुआई का समय होता है और कुछ फसलों में निराई गुड़ाई का समय होता है। ऐसे में इस दौरान पानी की अधिक आवश्यकता होती है और अधिक आवश्यकता की जो पूर्ति है वो केवल मावठ के जरिए ही हो सकती है और मावठ का जो पहली मावठ हुई है वो अच्छी कही जा सकती है किसानों के लिए। किसानों के चेहरे हैं वो इस मावठ के जरिए खिले हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से बात करें तो अगर ऐसी मावठ तीन चार मावठ हो जाती है तो अच्छी फसलें हैं वो प्रदेश में धान की जो कमी है वो नहीं होगी, फसलों की पैदावार है उसमें बढ़ोतरी होगी और किसानों की आमदनी है वो भी अधिक होगी। ऐसे में कहा जा सकता है कि पहले नवंबर महीने में जो पहली बार, जो बारिश हुई है, माउट हुई है, वो अच्छी साबित होगी किसानों के लिए और किसानों के जो चेहरे हैं वो इस बार खिले हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि इस समय पानी की आवश्यकता के चलते जो माउट ने जो पूर्ति की है वो ये साथ साथ जो ओलावृष्टि हुई है वो भी ऐसी जगह हुई है जहां किसी तरह की फसलों का नुकसान है वो नहीं हुआ है। यानी कि शहर में जो ओलावृष्टि हुई है ऐसे में किसी तरह का जो नुकसान है वो नहीं देखने को मिला। ग्रामीण क्षेत्रों में जो फसलों को इस समय किसी तरह का नुकसान नहीं हुआ है ओलावृष्टि से। ऐसे में जो माउट हुई है उसके चलते किसानों के चेहरे हैं वो खुले खिले हुए नजर आए, क्योंकि यह फसलों के लिए काफी लाभ, लाभ जो लाभदायक है वो कही जा सकती है।
जी
जी।
जी बिल्कुल, चलिए तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो ये थे हमारे संवाददाता लोकेश ओला, जिन्होंने अपडेट दी बारिश को लेकर, मौसम विभाग के अलर्ट को लेकर के।